तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का career definer यूट्यूब चैनल पे और आज के इस धमाकेदार सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ESIC UDC में 2019 में जो क्वांट का पेपर आप लोगों को पूछा गया था। एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के अंडर जो आपका अपर डिवीजन क्लर्क के लिए एग्जामिनेशन 2019 में कंडक्ट किया गया था, उस पेपर को जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि जब आप इस साल के लिए तैयारी कर रहे हैं तो पास्ट पेपर से आपको ये अंदाजा लग जाएगा कि लेवल ऑफ डिफिकल्टी उस पेपर का क्या रहता है और हमें किस हद तक जाके अपने तैयारी को आगे बढ़ा के लेना है। और अगर मैं बात करूं, आप मुझसे अगर राय पूछें कि लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्वांट का स्पेशली क्या था, तो मैं आपको ये कहूंगा कि मुझे ये पेपर जो है वो आरआरबी क्लर्क एग्जामिनेशन के लेवल के साथ कहीं ना कहीं इक्वल लगा और इससे हल्का हल्का मतलब नेग्लिजिबल ऊपर लगा, मतलब 19-20 का फर्क। आरआरबी क्लर्क जो होता है वो सबसे इजीएस्ट एग्जामिनेशन माना जाता है जो कि आपका आईबीपीएस यानी कि institute of banking personnel selection conduct करता है। तो अगर सबसे इजीएस्ट एग्जामिनेशन की बात करें आरआरबी क्लर्क, उसके साथ अगर हम इस चीज को कंपेयर कर रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं आपको स्पीड का डिमांड तो करेगा ही करेगा। मतलब आप जो लर्निंग अभी अप्रोच लगा रहे हैं तो वो लर्निंग के लिए आप बस इजी इजी कॉन्सेप्ट्स को मल्टीपल अप्रोचेस के साथ स्पीड में बनाने की पूरी फोकस करें, क्योंकि यहाँ पे कट ऑफ भी आपने देखा हुआ है काफी हद तक ज्यादा जाता है। तो आपका सोल फोकस होना चाहिए कि क्लरिकल लेवल की तैयारी, जहां पे आप स्पीड में चीजों को सॉल्व कर पाए और स्पीड में चीजों को सॉल्व करने के साथ साथ एक्यूरेसी को मेंटेन किया जाए। तो चलिए without any further delay let's get started कि कैसे सवाल आपको देखने के लिए मिले थे। हर एक सवाल को आप लोग थोड़ा पॉज कीजिएगा और उसके बाद खुद ट्राई करने के बाद सॉल्यूशन देखिएगा, तो आपको भी लगेगा कि हाँ कितने सवाल हम कर पा रहे, कितने नहीं कर पा रहे, और उस हिसाब से आगे आपको तैयारी करना है। और आप सभी से एक छोटा सा इंफॉर्मेशन शेयर कर दें कि नाइन्थ ऑफ फरवरी से जो आपके बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं, यानी कि आज से, ये एक foundation batch for LIC and Karur Vysya bank, ये आज से स्टार्ट हो रहा है आपका। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो ये champions batch for IBPS and SBI PO 2022 examination ये ऑलरेडी आपका लाइव हो चुका है, ये ऑलरेडी आपका स्टार्ट हो चुका है, ये अभी कंटिन्यूएशन पे है। अगर मैं बात करूं इनके अंडर क्या-क्या कोर्सेज क्या-क्या मैं पढ़ाने वाला हूं, ये सब मैं last end of the video आपको डिस्कस करूंगा। लेकिन एक लास्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं, जो कि unacademy government exam scholarship test होता है। तो this is a very mega scholarship test, जहां पे आप अगर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, चाहे एसएससी, बैंक या रेलवे, किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, तो वहां पे आपके लिए ट्वेंटी फेब को एक स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा। उस स्कॉलरशिप टेस्ट में आप अपने डेडिकेटेड टाइम स्लॉट्स देख सकते हैं कि अगर आप बैंक एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे हैं तो टेन एम पे आपका एग्जाम है, एसएससी के लिए तैयारी कर रहे हैं तो टू ए, टू पी एम और रेलवेज के लिए तैयारी कर रहे हैं तो फाइव पी एम पे आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जाएगा। यहाँ पे आपको रिवार्ड्स मिलेगा एक पूल स्कॉलरशिप 25 लाख के टोटल से आपको आपके जो भी शेयर में आ रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपको उसके लिए रैंक्स कुछ रखने होंगे। और अगर मैं बात करूं तो टॉप रैंकर्स जो रैंक 1 होंगे उनको मिलेगा एसोस का वीवो बुक, एक लैपटॉप। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं रैंक 2 से लेकर रैंक 6 तक आपके सैमसंग गैलेक्सी जो मोबाइल होते हैं, और रैंक 7 से 16 तक आपके जेबीएल ईयरबड्स आपको मिलेंगे। एंड अपार्ट फ्रॉम this, ये तो टॉप 16 की बात गई, आपके 300 लकी विनर्स को यहाँ पे मेरे पीछे छुप जा रहा है अमेजन गिफ्ट वाउचर भी मिलेगा।
ये सब टोटल 25 लाख को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। और साथ ही साथ बाकी टॉप 400 रैंकर्स को आपको unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन के ऊपर ये जो स्कॉलरशिप है 100% स्कॉलरशिप, मतलब you can avail it for free, complete free. 75% का स्कॉलरशिप मतलब 75% का डिस्काउंट, 50%, इस तरह से आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड किए जाएंगे। सो मेक श्योर कि आप ये टेस्ट को ट्वेंटी फरवरी पे सभी लोग अपीयर करें और साथ ही साथ अपने लेवल ऑफ प्रिपरेशन को भी चेक कीजिए और लेवल ऑफ कंपटीशन को भी चेक कीजिए कि आप जिनके साथ कंपीट करने जा रहे हैं उनके तैयारी और आपके तैयारी में कितना अंतर है और आपको कितने आगे जाना है। और इस टेस्ट में एनरोल करने के लिए अगर आपसे कोई कोड मांगे, you can freely use this code C D live और ये टेस्ट कंप्लीटली फ्रीली आप एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए दैट्स इट फॉर टुडे। और unacademy का आस्क ए डाउट फीचर है, आप इसको जरूर से इस्तेमाल करें। आपके प्रिपरेशन के टाइम पे अगर कोई भी डाउट आपके आ रहे हैं तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेके शेयर कर सकते हैं आस्क ए डाउट के कॉलम पे और आपको उसका इंस्टेंट सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो चलिए without any further delay let's get started with the very first question. Number series है, उम्मीद करता हूं कि आप एक एक बार पॉज करके करेंगे क्योंकि मैं डिटेल में सॉल्यूशन आपको बताते चलूंगा, तो पॉज करके एक बार ट्राई आपको खुद लेना है। जब भी बात आती है सीरीज की, जब भी सारे के सारे 200 के हाउसेस में है, मतलब ज्यादा इंक्रीज ज्यादा डिक्रीज नहीं हुआ, तो ये डिफरेंस से सीरीज बन सकता है। तो डिफरेंस जब मैंने देखा तो यहां से यहां आने के लिए क्या किया गया होगा, यहां से यहां आने के लिए माइनस का 9, यहां से यहां आने के लिए अगर मैं देख सकता हूं 86 से अगर 8 माइनस करूंगा तो 78, लेकिन 68 आना है तो 18 माइनस करना होगा। यहां से यहां अगर मैं 7 माइनस करूंगा तो 61, लेकिन और 20 माइनस करने से 41, 27 का माइनस, तो 9 18 27 मेरा ब्लाइंड गेस कह रहा है क्या यहां 36 है, चेक कर लो। 41 से 6 जाएगा तो 35, 35 से 30 जाएगा 205। तो डिफरेंस आपको क्लियरली 9 के मल्टीपल्स में दिख रहे हैं, तो डबल डिफरेंस आप ले सकते हो कि 9 9 9 9, लेकिन वैसा लेने की जरूरत नहीं है। 9 का पहला मल्टीपल, दूसरा मल्टीपल, तीसरा मल्टीपल, चौथा मल्टीपल, 9 का पांचवा मल्टीपल 45, सीक्वेंस माइनस में चल रहा है तो माइनस कर दो। 5 से 5 गया तो लास्ट डिजिट 0, 20 से 4 गया तो यहां पे 16, तो 160 is the absolutely correct answer for this question. तो ऑप्शन नंबर ए 160 इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो आप डबल डिफरेंस से भी जा सकते थे कि यहां पे गैप 9 का हो रहा है, यहां पे गैप 9 का हो रहा है, यहां पे गैप 9, तो 36 में 9 का गैप 45 माइनस, आपको सेम आंसर मिलेगा। 205 से 5 जाएगा 200, 200 से 40 जाएगा तो 160। Option number A is the absolutely correct answer. अब नेक्स्ट सवाल जो है ये काफी हद तक बढ़ रहा है यहाँ पे, और ऐसा नहीं कि सारे के सारे 200 के फैमिलीज में, 1 2 6 के बाद 24, नेक्स्ट तो क्वेश्चन मार्क, नेक्स्ट 720। ये कब पॉसिबल है? जब आप मल्टीप्लीकेशन करोगे। जब मैं मल्टीप्लीकेशन करूंगा तो मैंने देखा कि यहां पे सारे के सारे लगभग डायरेक्ट मल्टीपल्स चल रहे हैं, और जब भी मल्टीप्लीकेशन करने की बात आएगी आप अपने ना बड़े बड़े नंबर्स को पकड़िएगा या फिर बीच वाले टर्म्स को पकड़िएगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं 6 और 24, ये लगभग कितने गुना हो रहा है सर? 6 और 24 लगभग ये आपका 4 गुना हो रहा है। मैंने कहा 2 और 6 ये लगभग लगभग नहीं सर एग्जैक्टली 3 गुना। मैंने कहा 1 से 2 सर ये दुगना हो रहा है। मैंने कहा 2 3 4 के बाद पैटर्न फॉलो करने के लिए क्या आना चाहिए सर? 5 और 6 आने चाहिए। तो।
अब 24 का 5 गुना अगर मैं यहाँ पे 120 को बैठा दूं तो क्या 120 का 6 गुना 720 आ जाएगा? परफेक्ट। तो क्लियरली क्वेश्चन मार्क के जगह कौन ऑक्यूपाई कर लेगा? 120। तो काफी इजी लेवल है, यही से आप जज कर पा रहे होंगे। नेक्स्ट सवाल अपने पास है 15 15 31 95 383 और क्वेश्चन मार्क का वैल्यू 1800 1900 के आसपास छू चुका है। इतना तक जाने के लिए मल्टीप्लीकेशन का सहारा लेना होगा। अभी कुछ ही देर पहले मैंने कहा कि मल्टीप्लीकेशन जब आप कर रहे हैं तो बीच वाले टर्म्स को पकड़िए, तो मैंने 31 और 95 बीच वाले टर्म पकड़ा। सर इससे फायदा क्या होगा? अप्रोक्सीमेटली मैं देख सकता हूं कि 31 का 3 टाइम्स 93 होता है, तो ये आपको एक लाइन गेस करने के लिए दे देगा कि अप्रोक्सीमेट 3 टाइम्स, 15 का यहां पे अप्रोक्सीमेट 2 टाइम्स, 95 का यहां पे, अब देखो 90 का 4 टाइम्स 360, तो ये लगभग आपका अप्रोक्सीमेट 4 टाइम्स, और यहां पे अगर मैं कहूं तो यहां पे 1 टाइम्स। तो मल्टीप्लीकेशन का पैटर्न आपके सामने क्लियर है। अब चलो 31 में जब मैंने 3 का मल्टीप्लीकेशन किया होगा तो मुझे 93 मिलना चाहिए, बट यहां पे तो 95 लिखा है तो प्लस का 2 हुआ होगा। सिमिलरली 15 इंटू टू तो 30 होता है, 31 बनाने के लिए यहाँ पे प्लस का 1। सिमिलरली अगर मैं इसको देखूं तो 15 इंटू वन फिफ्टीन ही होता है, तो यहाँ पे कुछ प्लस का करना ही जरूरत नहीं है। तो जितने का मल्टीप्लीकेशन उससे एक कम का एडिशन, तो 0 1 2, यहाँ पे एक कम यानी कि 3, यहाँ पे आगे जाऊं पैटर्न 1 2 3 4 तो 5 आ जाएगा, 0 1 2 3 तो यहाँ पे 4 आ जाएगा, 383 का 5 टाइम्स, 380 का 5 टाइम्स 1900, 3 का 5 टाइम्स 15, 1915, प्लस का 4 हो जाएगा 1919 is the absolutely correct answer for this question. Option number C आप लोगों का बिल्कुल सही उत्तर हो गया। आगे मैंने चला, फिर यहां पे मैंने देखा कि क्वेश्चन मार्क के वैल्यू इतने बढ़ जा रहे हैं, क्योंकि ऑप्शन को थोड़ा इस्तेमाल कीजिएगा नंबर सीरीज में, इतने बढ़ने का तो भैया एक ही फंडा है, मल्टीप्लाई करो। मल्टीप्लाई करते ही मैंने देखा कि ये डायरेक्ट मल्टीपल्स पे आ रहे हैं। जब मैं बीच को गया तो बीच में मैंने देखा ये डायरेक्ट मल्टीपल्स है, मैंने देखा ये डायरेक्ट मल्टीपल्स है, मैंने देखा ये डायरेक्ट मल्टीपल और मैंने देखा ये डायरेक्ट मल्टीपल। तो डायरेक्ट मल्टीप्लीकेशन तो हो रहा है, लेकिन पैटर्न क्या बन रहा है? 1, उसका डबल 2, उसका डबल 4, उसका डबल 8, उसका डबल 16। तो यहां पे 64 इंटू 16 किया जाएगा। आप 64 इंटू 16 किस तरह से कर सकते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल अगर आपको दोनों दो के पावर में दिख रहे हैं, ये 2 का पावर 6, ये अगर 2 का पावर 4, तो 2 का पावर 6, 2 का पावर 4 जब मल्टीप्लाई होगा तो वैल्यू 2 का पावर 10 आएगा। और अगर आपको 2 का पावर 10 याद होगा 1024, आप इंस्टेंटली कर सकते हो, नहीं तो आप अपना वैदिक मैथ्स जो भी लगा सकते हो। 64 इंटू 16 के लिए पहले 64 इंटू 10 कर दो 640, फिर 64 इंटू 6 कर दो, 60 इंटू 6 360, 4 इंटू 6 24, 360 24, 384। अब ऐड कर दो तो आठ चार बारह, छह तीन नौ एक दस, हजार चौबीस। तो जिस तरह से करो 64 इंटू 16 में काम बन जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। यह सवाल काफी टेढ़ा मेढ़ा है, बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा, काफी मतलब बहुत ही ज्यादा। एक्चुअली में देखा जाए तो ये एक हाइब्रिड या फिर इसको आप कह सकते हो एक अल्टरनेट सीरीज है, जहां पे आपके अल्टरनेट में सीरीज चल रहे हैं। कैसे?
एक बार पॉज करके करते, अगर मैं हिंट दे दिया तो चलो कोई बड़ी बात नहीं। अगर मैं देख पाऊं तो सबसे पहले तो बहुत ही कम कम का गैप है, तो मैंने डिफरेंस का सहारा लिया। यहाँ पे प्लस का वन हुआ होगा, यहाँ पे मैंने देखा प्लस का टू हो रहा है, यहाँ पे मैंने देखा प्लस का टू हो रहा है, यहाँ पे मैंने देखा प्लस का वन हो रहा है, हालत खराब हो रहा है, लेकिन यहाँ पे देखा प्लस का थ्री, और जब मैंने यहाँ पे देखा तो प्लस का जीरो, और यहाँ पे मुझे पूछा गया है। अब मैं आपको कुछ चीजें दिखाना चाहता हूं। सबसे पहले मैं अल्टरनेट में दिखाना चाहता हूं क्या क्या है। यहाँ पे प्लस वन है, यहाँ पे प्लस टू है, यहाँ पे प्लस थ्री है। अल्टरनेट का मतलब समझ रहे हो, एक छोड़ के एक। तो पहले वाले को अगर मैंने बॉक्स में रखा, एक छोड़ के दूसरा वाला बॉक्स, एक छोड़ के तीसरा बॉक्स, एक छोड़ के ये चौथा बॉक्स, ये वाला चाहिए कि इस बॉक्स में क्या हो सकता है। अब वन टू थ्री फोर पैटर्न तो फोर का आ रहा है, लेकिन दूसरे वाले बॉक्स में मेरे पास है क्या, उनको जरा एक बार मैं नजर डाल देता हूं। यहाँ पे इस वाले अल्टरनेट पे प्लस टू, यहाँ पे प्लस वन और यहाँ पे प्लस जीरो है। अगर मैं देख पाऊं तो ब्लू कलर में जो जो चीजें हैं वो एक एक डिक्रीज कर रहे हैं, एक डिक्रीज कर रहा है, एक से डिक्रीज कर रहा है। और जो आपके रेड कलर वाले चीजें हैं वो एक एक से आपके इंक्रीज करते जा रहे हैं। जैसे कि वन, वन में प्लस वन हुआ तो टू, टू में प्लस वन हुआ तो थ्री, और थ्री में जब प्लस वन होगा तो ये फोर। तो यहाँ पे प्लस फोर इस बक्से के अंदर आना चाहिए और सेवनटीन में जब फोर ऐड होगा तो ये करेक्ट वैल्यू ट्वेंटी वन को आना चाहिए। मैंने आप लोगों को हाइब्रिड सीरीज बताया हुआ है। हाइब्रिड सीरीज मतलब जब भी अल्टरनेट पे पैटर्न्स चलते हैं ना, तो अल्टरनेट में जो लोग नंबर बैठे हुए हैं तो अलग-अलग सीरीज को बिलोंग करते हैं। क्या ये सच है? देखते हैं सच है या नहीं। मैं इसको एक अलग कलर से, सपोज मैं इसको ग्रीन कलर से करके आपको दिखाना चाहता हूं। अलग-अलग मतलब पैटर्न से मेरा क्या मतलब है। आठ ग्यारह अल्टरनेट नंबर्स है, हाँ सर अल्टरनेट नंबर्स है। मेरे हिसाब से ये आपस में एक पैटर्न बना रहे हैं। क्या पैटर्न है जरा देख लेते हैं। आठ से जब मैं ग्यारह जाऊंगा तो तीन का एडिशन, ग्यारह से जब मैं चौदह जाऊंगा तो तीन का एडिशन, चौदह से जब मैं सत्रह जाऊंगा तो तीन का एडिशन, ठीक है सर। और बाकी के यहाँ पे जो बाकी अल्टरनेट में है नौ तेरह सत्रह, ये एक दूसरा पैटर्न बना रहे हैं, हाइब्रिड अलग पैटर्न। क्या नौ से जब मैं तेरह जाऊंगा तो चार का एडिशन, तेरह से जब मैं सेवनटीन जाऊंगा तो चार का एडिशन। अब देखो जो क्वेश्चन मार्क है वो सेवनटीन के अल्टरनेट पे आ रहा है, तो सेवनटीन में मैं डायरेक्टली चार का एडिशन करके इस ट्वेंटी वन को हासिल कर सकता हूं। तो आप नीचे से जाओ ऊपर से जाओ, आंसर ट्वेंटी वन के अलावा कोई दूसरा नहीं होने वाला। उम्मीद करता हूं कि पांचों के पांचों सीरीज आपके क्लियर होंगे। ये एक उटपटांग सीरीज था हालांकि, बट क्लियर होगा मेरे ख्याल से। अब चलते हैं सिंप्लीफिकेशन। सिंप्लीफिकेशन का लेवल देख के ही मजा आ जा रहा होगा आप लोगों को। सेकंड्स में आप लोग पॉज करके करते जाइए और चेक करते जाइए। 498 में जब 27 ऐड होगा तो ये 525 बनेगा, और 525 में जब इस 25 का डिवीजन होगा तो 25 2 टाइम्स 50, 25 यानी कि 1, तो ये डिवाइड होने के बाद 21, मतलब सेकंड्स में आपके आंसर्स आएंगे अगर आपके मल्टीप्लीकेशन कैलकुलेशन इजी हो तो, मतलब फास्ट हो तो। परसेंट के साथ मैं ये डबल जीरो कैंसिल कर सकता हूं। अब जब 1.6 point six इंटू टेन की बात आएगी तो ये कितना बन जाएगा आपके पास 16, इंटू में है 2.4%। अब देखो किसी भी चीज में परसेंटेज है मतलब उसके डिनोमिनेटर में दो जीरो है, लेकिन 2.4 है तो 2.4 को पहले मैं 24 करके डिनोमिनेटर में एक 10 ले आना चाहता हूं, फिर इस परसेंटेज का जो दो जीरो है उसको नीचे ले आना चाहता हूं। अब ये x के साथ मल्टीप्लाइड है तो आरएचएस में आपके पास है 288।
अब मैं कैंसिल करने के लिए गया, जब मैं कैंसिल किया तो 16 में जब मैंने कैंसिल किया 16 वन जा 16, 128 यानी कि 16 8 जा आपका हो जाएगा 128। एक बार चेक कर लो, 80 48 120 डन। अब 6 से काटोगे तो 3 बार, 6 से काटोगे तो 4 बार, 4 से काटोगे तो ये 250 बार जाएगा। और जब ये 250 बार जाएगा तो मैं ये क्लियरली देख सकता हूं कि 250 इधर आरएचएस में इस 3 के साथ जब मल्टीप्लाई हो जाएगा तो x का जो वैल्यू है वो कितना निकल के आ जाएगा, 750। तो ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर हो गया। अब देखो 5 का क्यूब है तो आपको करने की मल्टीप्लीकेशन जरूरत नहीं। सर क्यों? क्योंकि नीचे डिवाइड है। 6 का क्यूब है, कुछ करने की जरूरत नहीं, और डिवाइडेड बाई 3 का स्क्वायर है यानी कि 3 दो बार। अब देखो 3 इस 6 को काटेगा दो बार, 3 इस 6 को काटेगा दो बार। रैंडमली मल्टीप्लाई मत करो, कुछ बनाओ अच्छे से पैटर्न। जैसे कि अगर मैं देख पाऊं तो इस 5 और 2 को अगर मैं पेयर कर दूं तो ये 10 बना देंगे। हाँ सर, इस 5 को इस 2 के साथ अगर मैं पेयर कर दूं तो 10 बना देंगे, और 10 10 जब आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो लास्ट में 2 जीरो आएंगे। अब बच गए तो सिर्फ यही दोनों। ये 5 इंटू सिक्स कितना देगा आपको? ये 5 इंटू सिक्स आपको 30 देगा, तो 30 के लास्ट में दो जीरो यानी कि 3000 इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। तो स्मार्ट अप्रोच लगा के सवालों को कम टाइम में सॉल्व कीजिए। ऐसा नहीं कि रैंडम मल्टीप्लीकेशन आप लोग कर रहे हो, 5 25 125 125 का 6 गुना करने की बात पड़ रही है, जरूरत नहीं है। आगे अगर मैं बढ़ूं तो यहाँ पे मेरे पास 3.2 ऑफ 50 है। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि 3.2 का जब ये डेसिमल हटाऊंगा तो यहाँ पे 32 बाई 10 होगा और यहाँ पे इंटू का 50 होगा और यहाँ पे 25% का मतलब 1/4 है, किसका पता नहीं, एक्स का, और ये बराबर 280 है। क्या मैं ये 0 को 0 के साथ कैंसिल कर सकता हूं? बिल्कुल। 4 को यहाँ पे 8 के साथ कैंसिल कर सकता हूं? बिल्कुल। अब देखो अगर मैं डायरेक्टली अटैक करूं तो 8 और ये 5 मल्टीप्लाई होंगे तो कितना होगा, 40, और 40 अगर मैं डायरेक्टली कैंसिल करूं इस 280 के साथ तो ये कितने बार जाएगा, 7 टाइम्स जाएगा। तो x का वैल्यू कितना निकल के आ गया मेरे पास, 7। Option number B is the absolutely correct answer. Square root of 4 2 होता है। 100% का कोई सीन कहीं नहीं रहता, क्योंकि 100% मतलब एक ही बन जाता है, क्योंकि 100% को अगर मैं एक्सप्रेस करूं तो 100/100 और 100/100 एक ही होता है, तो इसका कोई रोल नहीं है, ये 1 ही है। तो आपको इनडायरेक्टली 2 इंटू क्या करना है, 26, और इज इक्वल टू में आरएचएस में 13 इंटू कुछ एक्स का वैल्यू है। 13 यहाँ पे 26 को 2 टाइम्स कैंसिल करेगा, 2 दूनी 4, तो x का वैल्यू जो है वो क्लियरली कितना आ गया, option number E 4 is the absolutely correct answer. 1728 का क्यूब रूट याद होना चाहिए आपको, 12 होता है, इंटू 4096 का क्यूब रूट याद होना चाहिए आपको, 16 होता है, डिवाइडेड बाई 512 का क्यूब रूट 8 होता है, पता होना चाहिए। 8 कैंसिल किया दो बार, 12 दूनी 24, मतलब पूरा क्लरिकल आरआरबी क्लर्क लेवल में यही होता है ना, तो सेम लेवल आपको देख सकते हो, फील कर पा रहे होगे। ये कुछ गंदा है, ये आपका फ्रैक्शन है, मतलब ये मिक्स फ्रैक्शन है। एक्चुअली ये चीज ऐसा होना चाहिए, ठीक है, ये चीज एक्चुअली में ये है। यहां पे आप लोग बिल्कुल भी ये मत करना सात या इक्कीस छह सत्ताईस बटे सात, no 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 no, not applicable, not applicable, not advisable to be honest. अगर मैं बात करूं तो यहां पे आपको एक काम करना है, आपको जो भी इंटीजर्स दिख रहे हैं ना इनको अलग से कैलकुलेट करना है।
और जो फ्रैक्शन दिख रहे हैं उनको अलग से कैलकुलेट करना है। तो अगर मैं इंटीजर को अलग से कैलकुलेट करूं तो यहां पे ये 3 है, माइनस सिक्स अभी के लिए मत जाओ। 3 में जब ये 5 ऐड होगा तो कितना आना चाहिए, 8। 8 से जब ये 6 माइनस होगा तो 8 से 6 जाने के बाद मेरे पास जो इंटीग्रल पार्ट रहेगा वो 2 रहेगा। अब ऑप्शन में मैं देख पा रहा हूं 2 इसके साथ है, तो ये आंसर होने के 99.99% चांसेस है, बट नन ऑफ these है, बहुत से प्रॉब्लम है, तो आप इसको रिस्क मत लीजिए। कभी कभार ये फ्रैक्शन जो है वो 1 से ऊपर चला जाता है तो वहां पे आपको और एक एक्स्ट्रा मिलने से 3 जा सकता है, बट ऐसा इत-, इतना तो इत्तेफाक नहीं हो सकता, तो मैं 2 के साथ ब्लाइंड गेस जा सकता हूं, बट पूरा सॉल्व करेंगे। जब मैं पूरा सॉल्व करने के लिए गया तो मैंने देखा इस फ्रैक्शन को अलग से मुझे करना है। इस फ्रैक्शन के 3 जो दिख रहे हैं डिनोमिनेटर 7 और 4 और 3, इनका एलसीएम कितना होगा, seven four twenty eight into three eighty four. Eighty four divided by जब मैं 7 करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा कितना, बारह सत्ते चौरासी, और यहां पे अगर मैं बारह छह करूंगा तो ये वाला वैल्यू आ जाएगा मेरे पास 72, और यहाँ पे बीच में माइनस का सिंबल है। 84 डिवाइडेड बाय जब मैं 4 करूंगा तो ये आ जाएगा मेरे पास 21, यहाँ पे प्लस का सिंबल है तो मैंने प्लस का लगा दिया। 84 डिवाइडेड बाई 3 28, तो यहाँ पे मेरे पास 28 आ गया। अब देखो हमेशा ये मैंडेटरी नहीं कि आप प्लस करके माइनस करो, आप इन दोनों को पहले कैलकुलेट कर सकते हो। जैसे कि 28 से अगर मैं 21 को माइनस कर दूं तो मेरे पास 7 बचेगा, 72 में जब ये 7 जुड़ेगा तो यहां पे मेरे पास 79 बाई 84 बचेगा, और 2 प्लस 79 बाई 84 को आप एक साथ जोड़ के लिख सकते हो क्योंकि एक प्रॉपर फ्रैक्शन है, और ये क्या बन जाएगा 2 होल 79 बाई 84। तो जब भी मिक्स्ड फ्रैक्शन वाले सवाल आए आपको क्या करना है, आपको इंटीजर वाले पार्ट्स, क्यों, क्योंकि इस 3 होल सिक्स बाई सेवन का जो इनडायरेक्ट मीनिंग होता है वो ऐसा ही होता है। आप चेक कर लो, सात या इक्कीस प्लस छह सात बट एक, सत्ताईस बटे सात ऐसे करते या ऐसे करते, बात तो एक ही है ना। तो आप इंटीजर्स को अलग तोड़ के अलग ऐड कर सकते हो, फ्रैक्शन को अलग तोड़ के अलग ऐड सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, और लास्ट में उनको मर्ज कर सकते हो, कंपाइल कर सकते हो। बढ़े आगे नेक्स्ट सवाल, कुछ Arithmetic के सवाल बहुत ही इजी लेवल, जैसे कि आपको बस इस मेंसुरेशन वाले सवाल में फॉर्मूला याद होना चाहिए। उसने कहा कि एक डायमीटर हेमिस्फीयर का कितना है 14, तो आपको पूछा गया कि उसका कर्व्ड सरफेस एरिया कितना होगा। मैंने आपसे ये पूछा कि अगर डायमीटर किसी का वाकई में 14 होता है तो उसका रेडियस उसका हाफ हो जाएगा। हाँ सर, 14 का हाफ हो जाएगा, यानी कि ये कितना हो जाएगा, 7 सेंटीमीटर का हो जाएगा। अगर रेडियस 7 है तो अगर मैं कर्व्ड सरफेस एरिया हेमिस्फीयर की बात करूं तो उसका फॉर्मूला होता है 2 पाई आर स्क्वायर, और जहां पे पाई का वैल्यू रहता है 22/7। रेडियस अगर अपने पास 7 है तो 7 का स्क्वायर यानी कि 7 का 2 बार गुणा। जब मैंने 7 को 7 के साथ कैंसिल किया तो मुझे क्या मिला, अ, 22 into 2, 44, 44 into 7, 40 into 7, 280, 4 into 7, 28, 480, 20, sorry, 280, 28, 308 is the absolutely correct answer for this question. Centimeter है तो इसका एरिया जो होगा वो सेंटीमीटर स्क्वायर में रहेगा, तो यहाँ पे डिजिट्स मतलब यूनिट्स मिसिंग है, तो option number B 308 centimetre square is the absolutely correct answer. मतलब सिर्फ 2 पाई आर स्क्वायर का फॉर्मूला पता होना चाहिए और कुछ भी नहीं।
If a person travels at a speed of 20 km per hour instead of 15 km per hour, he can travel 20 km more distance. Find the distance he would have covered at 15 km per hour. एक बंदा अगर 15 किलोमीटर पर स्पीड पे ना जाके 20 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में जाएगा तो वो 20 किलोमीटर ज्यादा कवर कर पाएगा। 20 किलोमीटर ज्यादा कवर कर पाएगा मतलब, मतलब एक ही फिक्स्ड टाइम उसको दिया जाना चाहिए। उसमें अगर वो 15 किलोमीटर पर आवर में ट्रैवल करता तो कुछ एक पर्टिकुलर डिस्टेंस कवर करता, लेकिन आज जब वो 20 किलोमीटर पर आवर स्पीड में कवर जा रहा है, ज्यादा स्पीड में जाएगा तो उसी पर्टिकुलर टाइम में कुछ ज्यादा डिस्टेंस कवर कर लेगा। तो आज 20 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में जाने से वो कितना किलोमीटर ज्यादा कवर कर पा रहा है, 20 किलोमीटर ज्यादा कवर कर पा रहा है। तो आपको बोला गया है कि कितना डिस्टेंस वो 15 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में यूजुअली क्रॉस करता या फिर कवर करता। कोई बात नहीं, आपको बस एक ही चीज पता होना चाहिए कि अगर एक ही फिक्स्ड टाइम आपको दिया जाए, अगर आपको एक ही फिक्स्ड टाइम दिया जाए, या फिर मैं इनडायरेक्टली कहूं तो आपका अगर टाइम कांस्टेंट हो तो आपका जो रिलेशन होता है स्पीड और डिस्टेंस का वो डायरेक्ट रिलेशन होता है। मतलब जितना ज्यादा स्पीड में आप जाओगे उतना ही ज्यादा डिस्टेंस आप लोग कवर कर पाओगे एक ही फिक्स टाइम में। जितना कम स्पीड में जाओगे उतना कम डिस्टेंस कवर कर पाओगे। और ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन से मुझे एक और चीज मालूम होता है कि उनका रेशियो जो होता है वो एग्जैक्टली सेम होता है। मतलब स्पीड का रेशियो जो होगा आपका डिस्टेंस कवरिंग का रेशियो भी वही रहेगा। सर मतलब, मतलब ये आपको अगर मैं पूछता कि आप ओरिजिनली कितने स्पीड में जाते तो आप मुझे क्या कहते? सर ओरिजिनली मैं 15 के स्पीड में जाता। मैंने कहा आज आप किस स्पीड में जा रहे हो? सर आज मैं 20 के स्पीड में जा रहा हूं। तो मैंने आपसे पूछा कि बेटा स्पीड का रेशियो बताओ, तो 5 में कैंसिल करने से 3, 5 में कैंसिल करने से 4। मैंने कहा अगर स्पीड का रेशियो 3 और 4 का है और अगर एक ही फिक्स टाइम आपको दिया गया है तो जो डिस्टेंस का रेशियो आएगा वो स्पीड के साथ बराबर आएगा, मतलब उसका रेशियो भी 3 और 4 का ही आएगा। अगर मैं पहले 3 पार्ट का डिस्टेंस कवर कर पा रहा था तो आज मैं 4 पार्ट का डिस्टेंस कवर कर पा रहा हूं, तो मेरे हिसाब से आज मैं कितना पार्ट एक्स्ट्रा कवर कर पा रहा हूं? एक पार्ट। अगर आज मैं एक पार्ट एक्स्ट्रा कवर कर पा रहा हूं, सवाल के हिसाब से आज मैं एक्स्ट्रा कितना कवर कर पा रहा हूं? 20 किलोमीटर। अगर एक पार्ट का वैल्यू 20 किलोमीटर हो गया तो मुझे 15 किलोमीटर पर आवर के अगर स्पीड में मैं ओरिजिनल स्पीड में चलता तो मैं कितना पार्ट कवर कर पाता डिस्टेंस? 3 पार्ट डिस्टेंस कवर कर पाता। एक पार्ट अगर 20 किलोमीटर का है तो 3 पार्ट कितना हो जाएगा? 3 इंटू बीस यानी कि 60 किलोमीटर का हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ई 60 किलोमीटर। और अगर ये रेशियो वाला अप्रोच आपको पता है तो आप इसको वर्बली नहीं कर सकते थे। 15 20 ओके सर, 3 4 ओके सर, गैप 1 ओके सर, 1 बराबर 20 ओके सर, 3 बराबर 60, डन, क्लियर। तो इस अप्रोच से आपको सवालों को डील करना होगा। Pipe A can fill the tank in 15 minute, pause करके कर रहे हैं, उम्मीद कर रहा हूं। Pipe B can fill the tank in 45 minutes. Pipe A जो है वो 15 मिनट्स में एक टैंक को फिल कर सकता है और पाइप बी जो है वो 45 मिनट्स में एक टैंक को फिल कर सकता है। In how many minutes both can fill 50% of the tank. अब देखो ये 50% टैंक में आप लोग क्या करते हैं ना, आप लोग पहले कैपेसिटी का आधा करते हैं, जिसके चलते आप लोग फंसते हैं।
आपको वो चीज टोटली अपने दिमाग से निकालना है। एक कंप्लीट टैंक को भरने के लिए जितना टाइम लगना चाहिए वो पहले निकाल लो। सर उससे क्या होगा, अगर कंप्लीट टैंक को भरने के लिए 8 घंटा तो आधे टैंक को भरने के लिए 4 घंटा, कंप्लीट टैंक को भरने के लिए 12 घंटा तो आधे टैंक को भरने के लिए 6 घंटा। मतलब कंप्लीट टैंक को भरने के लिए जो टाइम है वो पहले निकाल दो, आधा भरना है तो उस टाइम का आधा कर दो। तो 15 और 45 अगर उनको इंडिविजुअल टाइम लग रहे हैं तो सबसे पहले मैं एलसीएम ले लूंगा। एलसीएम लेने से क्या होगा, 15 और 45 का एलसीएम 45 यूनिट से होता है। यही एलसीएम मेरा टोटल कैपेसिटी बन जाएगा कि टंकी का जो टोटल कैपेसिटी है मेरे हिसाब से 45 यूनिट्स का है। अगर 45 यूनिट्स भरने के लिए किसी को वाकई में 15 मिनट लगते हैं तो हर मिनट वो कितना भर रहा होगा, 45 अपॉन में 15, यानी कि वो 3 यूनिट पर मिनट भर रहा होगा। 45 यूनिट्स भरने के लिए किसी को अगर 45 मिनट्स लग रहे हैं तो वो हर मिनट 1 यूनिट भर रहा होगा। तो दोनों अगर मिल के भरेंगे बोथ, तो एक मिनट में वो लोग कितना भर सकते हैं, 4 यूनिट भर सकते हैं एक मिनट में। अगर एक मिनट में वो लोग 4 यूनिट भर सकते हैं तो टोटल कैपेसिटी तो अपना 45 यूनिट का है। तो 45 यूनिट भरने के लिए उनको कितना टाइम लगता, 45 डिवाइडेड बाई 4 टाइम लगता। लेकिन क्या ये टोटल टाइम आपको पूछा गया? नहीं, आपको टैंक का हाफ भरने के लिए कितना टाइम लगना है वो पूछा गया। तो पूरा टैंक भरने के लिए जितना टाइम, आधा टैंक भरने के लिए उसका आधा टाइम, तो इसका हाफ कर दो। अब अगर मैं इसका हाफ कर दूं तो 45 by 8 is the absolutely correct answer for this question, यानी कि option number C 45 by 8 minutes. Already सवाल में है, मिनट्स लगेगा इस टैंक को अगर दोनों मिलके भरेंगे तो। नेक्स्ट सवाल एक कंप्लीट डीआई है, बहुत ही इजी लेवल का है। The table shows the number of national parks and wildlife sanctuaries in different states. Study the table carefully and answer the following questions. अगर मैं बात करूं तो आपको स्टेट दिए हैं, उस स्टेट में कितने नेशनल पार्क्स और कितने वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरीज हैं वो दिए गए हैं। एक बार इसका स्क्रीनशॉट या फिर अपने रफ शीट पे मेंशन कर दो, क्योंकि आगे जब मैं आऊंगा तो शायद मैं सवाल के सामने आ रहा हूंगा। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये वाला जो यहाँ पे वैल्यू है ये भी यहाँ पे 7 ही है। मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये वाला जो वैल्यू है यहाँ पे 7 ही है, ठीक है, इधर वाला। Which state has least number of national parks? ये तो क्लर्क से भी इजी हो गया कि सबसे कम नेशनल पार्क्स कौन से शहर में है, अगर स्टेट में है तो मुझे बताओ। नेशनल पार्क्स ये रहा, सबसे कम नेशनल पार्क कहां दिख रहा है, ये रहा 4। ये 4 कौन से स्टेट का है सर? गुजरात। तो गुजरात में सबसे कम नेशनल पार्क है, काम खत्म। What is the total number of wildlife sanctuaries in all the states? अगर मैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का टोटल कर दूं कि सारे के सारे स्टेट्स में मिला के कितने, तो वही मेरा आंसर है। तो ऐड करने के लिए चलो सबसे पहले ढूंढो, जैसे कि राउंड राउंड कुछ फिगर हो सकते हैं। 28 में जब ये 7 जुड़ेगा तो ये कितना बनेगा, 35। यहाँ पे 7 था, मैंने आपको बताया था, ठीक है। 28 प्लस 7 35, 35 में 25 ऐड होगा तो 60, 60 plus 20 80 plus 40 120 plus 90 210, 3 plus 2 5, 5 plus 6 11, 210 plus 11 221. Option number C is the absolutely correct answer for this question. Try to avoid using pen and paper in these kind of questions. Try to solve it verbally.
By just looking at the screen. Screen के, स्क्रीन के ऊपर नजर डालते ही माइंड को कैलकुलेट करने के लिए दीजिए, कम पेन चलाइए तभी जाके जल्दी आंसर आपका आएगा। तो पूरा का पूरा सम हमने वर्बली निकाला 221। What is the average of all the national parks together? सारे नेशनल पार्क्स टुगेदर का एवरेज कितना है? तो ऐड करो 10 10 20 10 30, ये भी 10 हो रहा है ना, 30 35 42, तो टोटल नेशनल पार्क्स 42 है। अब यहां पे मुझे टोटल नेशनल पार्क नहीं, एवरेज नेशनल पार्क चाहिए। तो कितने स्टेट्स में है? 3 4 5 6 स्टेट्स में टोटल है। तो 42 डिवाइडेड बाय 6 जब मैं करूंगा तो हर स्टेट में एवरेज 7 नेशनल पार्क्स आते हैं, option number B. The number of wild life sanctuaries in Maharashtra. अब देखो महाराष्ट्र का वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कितना है? 42। ये कितना परसेंट ज्यादा है, ये कितना परसेंट मोर है, किससे? Number of wild life sanctuaries in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में जो आपके वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है यानी कि 40, 28। तो अब आपको पूछा गया कि 42 जो है वो 28 से कितना परसेंट ज्यादा है। जब भी आपको परसेंट मोर निकालने की बात पूछी जाए तो आपका सबसे पहला काम है उन दोनों के बीच में डिफरेंस निकालना। जब भी बात मोर की आती है तो डिनोमिनेटर में हमेशा लेस वाले वैल्यू को रखना और उसका मल्टीप्लीकेशन 100 के साथ कर देना। ये फ्रैक्शन है, इंटू 100 होते ही परसेंटेज में कन्वर्ट। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि 42 और 28 के बीच में जो डिफरेंस है वो कितने का है? क्लियरली मुझे विजिबल है 14 का है, तो डिफरेंस 40 डिवाइडेड बाय, जब भी मोर की बात पूछी जाती है तो मैं डिनोमिनेटर में किसको रखता हूं? लेस। 42 और 28 में लेस कौन है? क्लियरली लेस आपका 28 है और इनटू का 100 करना होता है। जब मैंने इसको कैंसिल किया 2, 1 बाई 2 बच्चे बच्चा जानता है कितना होता है, 50 में कैंसिल करने से 50%। तो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। ये अगर आपका प्रैक्टिस होगा तो वर्बली देख के भी कर सकते थे। What is the ratio of the national parks to wildlife sanctuaries? Total national park और टोटल वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बीच में रेशियो मुझे इतना याद है कि इसका टोटल मुझे 42 मिला था, थोड़ा अपने माइंड को शार्प कीजिए, और इसका टोटल मुझे 221 मिला था। तो अगर इन दोनों कुछ ही देर पहले निकाले थे ना, ये क्वेश्चन 1 में निकाले थे, ये क्वेश्चन नंबर 2 में निकाले थे, ऐसे भूलने से कैसे चलेगा। तो 42 221 जहां पे 42 223, 42 221, option number D is the absolutely correct answer for this question. सारे के सारे डीआई के क्वेश्चंस कंप्लीट करने के बाद आप एक मिक्सचर का क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। Two mixtures contain milk and water, दो मिक्सचर है, दोनों में मिल्क और वाटर है। In what ratio should these two mixtures be concentration of 30% milk and 78% milk be mixed to obtain a mixture of 46% concentration water? बस मैं आपको ये पूछना चाहता हूं, एक आपके पास मिक्सचर 1 है, ओके, एक आपके पास मिक्सचर 2 है, ओके, इसमें भी मिल्क वाटर, इसमें भी मिल्क वाटर, और जब मैं मिलाऊंगा तो जो नया मिक्सचर आएगा उसमें भी मिल्क वाटर ऑब्वियसली, कहां जाएगा वाटर या फिर कहां जाएगा मिल्क। आप किसी एक एलिमेंट को फिक्स कीजिए, किसको फिक्स करना चाहते हो? सर मुझे बार बार मिल्क दिख रहा है तो मैं मिल्क को फिक्स कर रहा हूं। मैंने आपसे पूछा कि पहले में मिल्क कितना है? सर पहले में मिल्क 30% है, ओके। दूसरे में मिल्क कितना है? दूसरे में सर मिल्क है 78%। तो जब मैं मिल्क की बात कर रहा हूं तो तीनों में मैं मिल्क का परसेंटेज ही देखूंगा और उसी से एलिगेशन लगाऊंगा। थर्ड में आपके पास 46 कॉन्सेंट्रेशन वाटर का है, अगर टोटल मिक्सचर 100% का होगा, उसमें से अगर 46% का पानी है तो माइनस करने के बाद जो 54% होगा वो डेफिनेटली आपका मिल्क होगा। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि जो नया मिक्सचर है उसमें जो मिल्क है वो 54% का है। और याद रखो, दो मिक्सचर जिसमें एक में 30% और दूसरे में 78% का मिल्क है, उन दोनों को मिला के अगर आप वाकई में एक नए मिक्सचर में 54% का मिल्क हासिल करना चाहते हो, ये तभी मुमकिन है जब आप इनको किस रेशियो में मिलाओगे, वो रेशियो कब मिलेगा, जब मैं एलिगेशन डालूंगा। एलिगेशन के लिए डायगोनली सब्ट्रैक्ट करो, 78 से 54 सब्ट्रैक्ट करें, इस डायगोनल में लिखो, 78 से जब 54 जाएगा तो ये मेरे पास कितने वैल्यू देगा, 24। जब मैं इस 54 से 30 को माइनस इस डायगोनल का सब्ट्रैक्ट करके इधर लिखूंगा तो 54 से 30 माइनस करने से ये भी 24, 24 और 24 के बीच में कोई कैंसिल आउट नंबर आ रहा है, बिल्कुल 24 से जाएगा एक बार, 24 से जाएगा एक बार, ये जो नीचे निकल के आएगा वही और कुछ नहीं, मिक्सचर 1 और मिक्सचर 2 को जिस रेशियो में मिला के न्यू मिक्सचर फॉर्म करना है वो रेशियो खुद है साक्षात। तो मुझे यहाँ पे फाइनली क्या मिला, वन इस टू वन। तो इन दोनों मिक्सचर को मुझे किस रेशियो में मिलाना है, वन इस टू वन के रेशियो में मिलाना है। और इस सवाल को अगर आपका मन करे तो आप वाटर लेके भी कर सकते हो, सेम आंसर आएगा। यहाँ पे अगर मिल्क 30 है तो वाटर कितना होगा सर, 70। मिल्क 78 तो वाटर कितना होगा बाकी 22। मिल्क 54 तो वाटर कितना होगा 46। अब माइनस करो, डायगोनल मैंने माइनस किया, 70 से जब मैंने 46 माइनस किया तो 24, 46 से जब मैंने 22 माइनस किया तो ये बना 24, 24 और 24 के बीच में रेशियो वन इस टू वन। तो चाहे आप मिल्क को लो या वाटर को लो, किसी एक से ही सवाल को बनाना है। हमने यहाँ पे रेड कलर में मिल्क का इस्तेमाल किया और यहाँ पे ब्लू कलर में वाटर का इस्तेमाल किया। एलिगेशन का थोड़ा आइडिया आपको रखना है, बेसिक बेसिक सवालों को जैसे एलिगेशन से आप बना पा रहे होंगे। If 25 years is the sum of the ages of Ram, Shyam and Mohan, मतलब अगर मैं आपसे कहूं कि राम का, श्याम का और मोहन का टोटल एज का सम कितना है, तो आप मुझे क्या कहोगे सर 25 साल है। If Ram is 17 years younger than Mohan, ये राम जो है ना वो मोहन से 17 साल यंगर है, छोटा है। Who is thrice as old as Shyam, who किसको रेफर करेगा, इमीडिएटली जिसके साथ लगा है, हु उसी को रेफर करता है। मतलब ये जो मोहन नहीं है वही 3 गुना है श्याम के एज का। श्याम के एज का अगर कोई 3 गुना है तो क्यों ना हम श्याम से ही स्टार्ट करें। कैसे, अगर मैं श्याम के एज को x ले लूं तो उसी का 3 गुना आपका मोहन कितना हो जाएगा, 3x। और मोहन 3x होते हमें पता है कि राम जो है वो मोहन से 17 साल छोटा होना चाहिए। तो अगर मोहन का एज 3x है तो उससे 17 साल कम, यानी कि राम कितने का होगा, 3x minus seventeen का होगा। अब इन तीनों का सम अगर मैं ऐड करूं तो कितना आना चाहिए, 25 आना चाहिए। क्या मैं ये three x x four x plus three x seven x लिख सकता हूं? हाँ सर। माइनस का 17 इज इक्वल टू 25, 17 उधर ले सकता हूं तो सेवन एक्स बराबर 42 और एक्स का वैल्यू 6 निकाल सकता हूं, बिल्कुल निकाल सकता हूं। Then how old is Mohan अगर पूछा जाए तो मोहन का एज अपने पास कितना है, 3x है। अगर x का वैल्यू अपने पास 6 निकला है तो 3x का वैल्यू कितना हो जाएगा, 3 इंटू सिक्स यानी कि 18। तो option number C is the absolutely correct answer for this question.
तो आराम से इन सवालों को कर सकते थे। बस ये हु वू का कॉन्सेप्ट थोड़ा क्लियर कीजिएगा, हु किसके साथ, मतलब किसके ऊपर रेफर करता है, जो उसके इमीडिएट साथ में लगा हुआ है उसी को हु रेफर करता है। आगे अगर मैं बढ़ूं तो सवाल में और क्या है, P can do 1/5 of a work in 10 days. P जो है वो 1/5 काम को 10 डेज में कर सकता है। In how many days he can finish half of the work. कोई बात नहीं, कोई आराम से आप लोग कर सकते हो। देखो अगर मैंने कहा कि 1/5 पार्ट के काम को करने के लिए वो कितना डेज ले रहा है, 10 डेज ले रहा है। मैंने कहा तो 1 पार्ट काम करने के लिए कितना टाइम लगेगा, तो ये 5 जाके उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सर 50 डेज लेगा। मैंने कहा तो 1/2 पार्ट काम करने के लिए, मतलब इधर मैंने डिवाइडेड बाई 2 किया तो इधर भी मैं डिवाइडेड बाई 2 करूंगा, और जब मैंने इधर डिवाइडेड बाई 2 किया तो ये कितना दिन लगा, 25 दिन लगा। मतलब एक काम करने के लिए अगर 50 दिन, तो आधा काम करने के लिए आधा 25 दिन, सेम चीज है। मतलब शुरुआत हमने यूनिटरी से किया, 1/5 काम करने के लिए अगर 10 दिन, तो 1 काम करने के लिए ये 5 को मैंने मल्टीप्लाई किया 50। अब हाफ काम करने के लिए एक का आधा, 50 का आधा टाइम लगेगा 25। तो option number C is the absolutely correct answer for this question. बस जितना आप लॉजिकली साउंड होगे उतना कम टाइम में बनाओगे, और इसका कोई दूसरा एडवांटेज नहीं है। The average of 6 numbers is 84। 6 number का एवरेज कितना है, 84। आप लोग निकल पड़े होंगे 84 इंटू 6 करने, कोई जरूरत नहीं। If 10 is added each of the first 3 numbers, अगर ईच पहले के जो 3 नंबर है उसमें अगर 10 का एडिशन किया गया, and 20 is subtracted from each of the next 3 numbers, और आखिर के 3 नंबर, क्योंकि टोटल 6 थे, पहले 3 जा चुके हैं, तो नेक्स्ट 3 क्या होते हैं, आखिर के 3 होते हैं। आखिर के 3 नंबर में जब 20 सब्ट्रैक्ट किया जाएगा, नया एवरेज कितने का बन जाएगा। मैंने आपसे बस इतना का पूछा, क्या कि आपका जो पर हेड है उसी को एवरेज कहा जाता है, आपका जो पर हेड है उसी को एवरेज कहा जाता है। हाँ सर, मैं आपसे बस इतना पूछना चाहता हूं कि पर हेड कितने का आता है। सर पर हेड 84 का आता है। क्या ये चीज क्लियर है? हाँ सर। अब बस मुझे देखना है कि ये जो चेंजेस होने के बाद पर हेड से कुछ वैल्यू आया, इंक्रीज हुआ या कुछ वैल्यू डिक्रीज हुआ। अगर वाकई में 3 नंबर में आपने 10 मिलाया होगा तो टोटल आपने इन 6 नंबर्स में कितना मिलाया होगा, 10 इंटू 3 30 मिलाया होगा। लेकिन आखिर के 3 नंबर हर एक से जब आपने 20 माइनस किया होगा तो टोटल से आपने 3 नंबर में जब जब 20 निकाला तो 3 इंटू 20 आपने सम से 60 निकाल दिया। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपने 30 मिलाया सही, 60 निकाला, तो ओवरऑल आपने मिलाया ये निकाला, ऑब्वियसली निकालने का पकड़ा भारी है, और कितना निकाला इफेक्टिवली देखूं तो माइनस थर्टी, क्योंकि 30 माइनस सिक्सटी माइनस थर्टी होता है। ये जो माइनस थर्टी निकला ये कहां से निकला, ये सम से निकला, मतलब सारे नंबर से निकला। अगर सारे नंबर से 30 निकला तो हर एक नंबर, हर एक नंबर मेरे पास नंबर कितने थे, 6 नंबर, तो हर एक नंबर से कितना निकला, थर्टी बाई सिक्स, मतलब हर एक नंबर से 5 निकला। और अगर हर एक नंबर से 5 निकला तो जो पर हेड 84 आ रहा था अब वो 84 नहीं आएगा, वो कितना आएगा, 84 पर हेड से अगर 5 चला जाएगा तो अब आपका जो एवरेज है वो 79 पर हेड का आएगा। तो option number C is the absolutely correct answer. कुछ करने की जरूरत नहीं, अगर आप एक्स वाई जेड लेके कर रहे हो ना तो टेंशन हो जाओगे और कुछ भी नहीं।
तो सीधा अटैक करना, एवरेज पर हेड वैल्यू कितना है 84, तीन नंबर में 10 मिलाया तो टोटल 30 आया होगा, तीन नंबर से 20 गया तो टोटल 60 गया होगा, आया 30 गया 60 तो ओवरऑल गया ही गया, कितना गया 30 गया, लेकिन टोटल से तो 30 गया, तो हर एक से कितना गया 30, अगर 6 नंबर से जाता है तो हर एक से 30 बाई 6 यानी कि 5 जाता है। हर एक के वैल्यू कितना होना चाहिए था 84, जब 5 चला जाएगा तो हर एक का वैल्यू कितना हो जाएगा 79। डन, आगे बढ़े। Company marks article 25% above the cost price and sold it at rupees 6480 by giving two successive discounts of 20% and 10% each. Find the cost price of the product. क्या मैं अपने कॉस्ट प्राइस को x से स्टार्ट कर सकता हूं? सर x ट्रेडिशनल है, ट्रेडिशनल नहीं, कॉन्सेप्चुअल। अगर कॉस्ट प्राइस वाकई में x है तो आपने इस आर्टिकल को पहले कितना बढ़ाया 25%। मैं आप सभी से ये पूछना चाहता हूं, क्या आप लोग जानते हो 25% का मतलब 1/4 होता है? हाँ सर, 1/4। किसी भी चीज को जब आप 25% बढ़ाते हो या फिर चार पार्ट में से एक पार्ट बढ़ाते हो तो आपको मल्टीप्लीकेशन कितना करना होगा, चार में एक जोड़ के फाइव बाई फोर का मल्टीप्लीकेशन करना होगा। मतलब आपने चार पार्ट में से एक पार्ट बढ़ाया तो चार बन गया अभी पांच बटे चार। अब मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि जब आपने डिस्काउंट दिया होगा तो आपने उनके वैल्यूज को कम किया होगा। पहले आपने 20% से उस वैल्यू को कम किया, 20% का मतलब वन बाई फाइव, मतलब पांच पार्ट में से एक पार्ट आपने कम किया। जब पांच में से आप एक कम करोगे तो रह कितना जाएगा आपके पास, चार आउट ऑफ पांच रह जाएगा, क्योंकि माइनस हो रहा है, यहां पे प्लस हो रहा था इसलिए चार में एक जोड़ के पांच ऊपर और नीचे का चार तो आएगा ही आएगा। यहां पे पांच से एक कम करके चार ऊपर, नीचे का पांच आएगा ही आएगा। जो डाउट है अब देखो, अब फिर एक टेन परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा। टेन परसेंट का मतलब वन बाई टेन होता है, हाँ सर, मतलब दस पार्ट में से एक पार्ट कम करके बेचा जाएगा। तो दस में से जब एक कम होगा तो बच जाएगा आपके पास नौ, कितने में से, डिनोमिनेटर जो था दस में से। तो बढ़ाने का एक बार और दो बार घटाने के बाद वो वैल्यू जो x का है वो इतना बन गया होगा, और इतना बनने के बाद इतने ही प्राइस में आपने उसको बेचा होगा, और आपने बेचा कितने में है सिक्स फोर एट जीरो। तो ये वैल्यू आपका सिक्स फोर एट जीरो के साथ बराबर है। अगर मैं सॉल्व करूं तो पांच पांच गया, चार चार गया, नौ से कैंसिल करो, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री और ये एटीन टू जीरो और ये जीरो टेन जब मल्टीप्लाई होगा तो एक्स का वैल्यू सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, मतलब कॉस्ट प्राइस जो है वो सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड है। तो cost price seven thousand two hundred, cost price और कहीं है सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, तो ये आंसर होने का कोई चांस नहीं है। अब बस ये भी देखना है कि प्रॉफिट या लॉस परसेंट। अब देखो एक्स अपना क्या है, कॉस्ट प्राइस है ना। अगर एक्स अपना कॉस्ट प्राइस है तो मुझे बताओ कि आपका six four eight zero selling price है, मतलब आपने ज्यादा में खरीदा सात हजार दो सौ और कम में बेचा, मतलब इस कंडीशन पे तो लॉस होना ही होना है, और अगर लॉस होना है तो प्रॉफिट का कोई चांस बनता नहीं है, तो प्रॉफिट भी कैंसिल हो गया। तो इकलौता आंसर जहां पे सात हजार दो सौ के साथ लॉस एसोसिएट है वही मेरा आंसर हो जाएगा। और अगर आपको देखना है कि कितने परसेंट का लॉस है तो आप क्लियरली देख सकते हो कि सात हजार दो सौ से जब छह हजार 480 में बेचा जाएगा। तो कितने कम में बेचा गया? 20, और ये हो गया 6500, 700, 720 रुपए के नुकसान में बेचा गया। ये 720 का नुकसान किसके ऊपर हुआ होगा? 7200 के कॉस्ट प्राइस के ऊपर हुआ होगा। 720 का जो लॉस है वो 7200 का कितना परसेंट है? 720 अपॉन 7200 इंटू 100 जब आप करोगे तो ये भी आपको दे देगा 10% का लॉस। यहां से जो लोग स्मार्ट होंगे वो यहां से भी निकाल पाएंगे, क्योंकि 5/4 और 4/5 से कोई इंपैक्ट आया नहीं होगा। अल्टीमेटली देखा गया तो एक्स आपका कॉस्ट प्राइस था, उसके 9/10 में बेचा गया, मतलब 1/10 कम करके, यानी कि 10% कम करके बेचा गया। तो यहां से भी आप कह सकते हो कि लॉस हो गया 10% का। तो ये थोड़े थोड़े कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ आप आगे बढ़ सकते हो। उम्मीद कर रहा हूं कि सारे के सारे सवाल, 25 सवाल मैंने जो आपके साथ डिस्कस किए वो सभी आपके क्लियर होंगे। एग्जामिनेशन लेवल काफी तगड़ा नहीं है, तो इस अकॉर्डिंग आप प्रिपेयर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि मैं जल्दी आप लोगों के सामने फिर एक बार हाजिर हूंगा इसके REASONING पेपर के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए career definer. और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिएगा, काफी और नए नए चीजें आपके इस चैनल पे प्रोवाइड आपको किए जाने वाले हैं। और अगर मैं बात करूं जितने लोग प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो मेरे क्या-क्या क्लासेस चल रहे हैं उनके बारे में एक बार नजर डाल दीजिएगा। ये अपना एक चैंपियंस बैच है, ये चल रहा है, इसको जरूर से एनरोल कर लीजिएगा। IBPS PO pre achievers batch और साथ ही साथ फाउंडेशन बैच, ये तीनों के तीनों कोर्सेज चल रहे हैं आपके बैंक एग्जाम्स कैटेगरी में। Apart from this there are also courses running in bank regulatory body examinations. तो इन सारे के सारे कोर्सेज को एनरोल कर लीजिएगा और सभी लोगों को रिक्वेस्ट है कि फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि डेली मैं यहाँ पे जो स्पेशल यानी कि फ्री क्लास होता है वो 9 पीएम पे लेता रहता हूं, तो आपका एक भी फ्री क्लास मिस ना हो तो फॉलो कर लीजिएगा ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे। कंप्लीट डेटा इंटरप्रिटेशन का क्लास जो है वो दोपहर 12 बजे चलता है, जहां पे हम लोग अभी तक सब कुछ ग्राफ अलग से सीख चुके हैं, सिर्फ पाई चार्ट अलग से सीखेंगे और कल से हम मिक्स्ड ग्राफ करेंगे, pie chart, line graph, line graph, bar graph, radar graph वगैरह सब मिक्स्ड ग्राफ करेंगे। ये कोर्स आपका सेकंड फरवरी से स्टार्ट हो चुका था, इसके 5 लेक्चर्स खत्म हो चुके हैं और आगे 5 लेक्चर्स बाकी है। तो यहाँ पे हम कल से स्टार्ट करेंगे अपना मिक्स्ड चार्ट का सफर। और अगर मैं बात करूं कंप्लीट कोर्स, यहाँ पे Arithmetic पूरा चल रहा है, हमने परसेंटेज और रेशियो तक पूरा कंप्लीट कर रखा है Arithmetic. 9 फेब से जो आपका कोर्स स्टार्ट होगा, यानी कि आज से यहाँ पे हम मिक्सचर से शुरुआत करने वाले हैं, जिससे कि क्वेश्चंस आते हैं धीरे धीरे अलग अलग टॉपिक जैसे कि रेशियो बेस्ड पार्टनरशिप, रेशियो के ऊपर बेस्ड एजेस, इन सारे टॉपिक्स को कवर अप एक के बाद एक करते जाएंगे with their examination oriented question. And apart from this आपके बैंक रेगुलेटरी बॉडीज के अंडर ये एडवांस्ड Arithmetic और डेटा इंटरप्रिटेशन का आरबीआई असिस्टेंट मेंस के लिए टारगेट किया गया है, जहां पे आपको थोड़े advance level, high level, mains level के क्वेश्चंस डिस्कस किया जाएगा डेली बेसिस पे, सॉरी मंडे से लेकर फ्राइडे तक अल्टरनेट बेसिस पे। ये क्लास का टाइमिंग चलता है 4 बजे और ये वाला जो क्लास है Arithmetic का, ये क्लास टाइमिंग चलता है आप लोगों का 7 पीएम पर। तो उम्मीद करता हूं कि ये सारे के सारे कोर्सेज के बारे में मैंने आपको आइडिया दे दिया। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो फरवरी में 7 से लेकर 10 तक अगर आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको चाहे बैंक हो, बैंक एसएससी, बैंक आरबीआई, तो आपको ये एडिशनल मंथ्स आपको मिलते हैं आपके डेजिग्नेटेड जो भी मंथ्स है उनके ऊपर। और साथ ही साथ आप सभी से ये भी कहना चाहते हैं कि अगर कोई भी मॉनेटरी डिस्काउंट आपको रिक्वायरमेंट हो तो उसके लिए जब भी आप कोई कोर्स परचेज कर रहे हो तो आपको अगर रेफरल कोड मांगे तो you can use this code C D live, ताकि उस टाइम पे जो भी मैक्सिमम डिस्काउंट आपका चल रहा होगा वो आप लोगों को मिल जाए। और साथ ही साथ अपने जो भी ऐप में क्रेडिट पॉइंट है उनको भी रिडीम कर दीजिएगा, ताकि ऑन एन एवरेज आपको मिनिमम थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट आपके प्लस के सब्सक्रिप्शन के ऊपर मिल जाएगा। So that's it for today. Thank you so much guys for being with me for such a long time. Love you all, tata bye bye, take care, God bless you, and चलिए आगे मिलते हैं इसी तरह के सेशंस में दोबारा। Thank you so much.